Hi everyone, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज का वीडियो एक हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ स्किन वाइटनिंग और फेयरनेस का एक ऐसा फॉर्मूला जो कि आपके फेशियल स्किन को गोरा तो बनाएगा ही, साथ ही साथ सॉफ्ट एंड सपल बनाएगा, चेहरे पर नया ग्लो लाएगा और रिंकल्स और डार्क स्पॉट्स से भी बचाएगा। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे बनाना है और कैसे यूज करना है।
इस skin whitening formula का फर्स्ट इंग्रेडिएंट है कोकोनट मिल्क, जो कि आपको चाहिए आठ से दस चम्मच। Coconut milk vitamin C, vitamin E, vitamin B का खजाना है। ये स्किन को गोरा बनाता है, सन टैन को रिमूव करता है। इसमें कॉपर और लॉरिक एसिड भी होता है जो कि स्किन की इलास्टिसिटी को बढ़ाता है और रिंकल्स, डार्क स्पॉट्स और सैगिंग स्किन से बचाता है। मैंने यहाँ पर होममेड कोकोनट मिल्क यूज़ किया है। आप भी अगर घर पर कोकोनट मिल्क बनाना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने D I Y coconut milk video का लिंक दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। और अगर आप चाहें तो मार्केट से रेडीमेड कोकोनट मिल्क भी खरीद सकते हैं। तो इस कोकोनट मिल्क को आप एक क्लीन बाउल में पोर कर लीजिए। सेकंड इंग्रेडिएंट है रोज़ वाटर, जो कि आपको चाहिए आठ से दस चम्मच। ये भी मैंने घर पर ही बनाया है और घर पर गुलाब जल बनाने का तरीका भी मैंने एक वीडियो में शेयर किया है, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप चाहें तो मार्केट से मिलने वाला रोज़ वाटर भी खरीद सकते हैं। रोज़ वाटर आपकी स्किन के लिए टोनर का काम करता है। ये स्किन को सॉफ्ट, सपल एंड यंग बनाता है, स्किन की इम्प्योरिटीज़ को दूर करता है और स्किन पर एक नया ग्लो लाता है। तो ये रोज़ वाटर आप कोकोनट मिल्क में ऐड कर दीजिए। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कीजिए और इस मिक्सचर को एक आइस ट्रे में डालकर दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़ कर लीजिए। तो ये देखिए हमारी आइस क्यूब्स बन चुकी है। अब मैं आपको बताती हूँ इन्हें यूज़ कैसे करना है। आप अपने दोनों हाथों में एक एक आइस क्यूब लीजिए और इससे अपने चेहरे पर मसाज कीजिए। तब तक मसाज कीजिए जब तक कि ये मेल्ट ना हो जाए। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो इन आइस क्यूब्स को कॉटन के कपड़े में लपेट कर ही मसाज कीजिए। मसाज करने के बाद चेहरे को ऐसे ही सूखने दीजिए और लगभग आधे घंटे के बाद चेहरे को धो लीजिए। रेगुलर बेसिस पर इन आइस क्यूब्स को यूज़ कीजिए, आपकी स्किन का सारा टैन निकल जाएगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा और साथ ही साथ आपकी स्किन भी सॉफ्ट, सपल और मुलायम हो जाएगी।
आप इन आइस क्यूब्स को सात से दस दिन तक फ्रीजर में स्टोर करके रख सकते हैं। तो आप भी बनाइए ये skin whitening ice cubes and अपने चेहरे को गोरा बनाइए, सॉफ्ट बनाइए, सपल बनाइए। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ थम्स अप के बटन पर लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। मैं आपसे मिलूंगी एक और अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए take good care of yourself. Bye.